बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे मेरे घर की रेसिपी Gosht ki chutney. ये क्रिस्पी, तीखी और यूनिक सी चटनी आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं मिलेगी। इस चटनी को आप दो से तीन दिनों तक कहीं सफ़र पर भी ले जा सकते हो। तो चलिए हमारे घर पर Gosht ki chutney किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। Gosht ki chutney बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मेरे पास गोश्त का सालन बचा हुआ है ना, उसी में से मैं बोटी को निकाल कर अक्सर इसकी चटनी बनाती हूँ। तो पुलाव वगैरह या कुछ भी ऐसा सालन तरकारी बनाते हैं ना तो ऐसे बोटियाँ बच जाती है, तो उसी की चटनी बनाते हैं तो बहुत टेस्टी बनती है। तो इसमें से मैं बोटियों को निकाल लेती हूँ। आप चाहे तो ना गोश्त को अलग से उबाल कर नमक और अदरक लहसुन डालकर उबाल कर और फिर उसकी भी चटनी बना सकते हो, लेकिन अक्सर हमारे घर पर ऐसा सालन में से बोटियाँ बच जाती है, उसी में से हम लोग चटनी बना लेते हैं। ये सारी बोटियाँ मैंने निकाल ली है इसमें से। अब ये सालन को साइड में रख देंगे। तो देखिए अब इसमें से हम हड्डी अलग कर देंगे और बोटियों के छोटे-छोटे रेशे कर देते। ये देखिए इस तरह से, बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है इसके रेशे, थोड़े बड़े छोटे रह गए ना तो खाने में अच्छा लगता है। इसको जब क्रिस्पी करारा तलते हैं ना हम तो बहुत अच्छी लगती है खाने में। ये हड्डी वाला गोश्त था तो हड्डी को हम लोग अलग कर देंगे और गोश्त के इस तरह से टुकड़े कर लेंगे। आप लोग कहीं सफ़र वगैरह पे घूमने फिरने जा रहे हो ना तो भी ये Gosht ki chutney को ले जा सकते हो। तो आप लोग गोश्त को गला कर और फिर उसकी चटनी बनाना। ये तो मेरे बचे हुए सालन में से मैं बना रही हूँ, क्योंकि अगर आप गोश्त उबाल कर अलग से चटनी बनाओगे ना तो वो ज़्यादा दिन तक चलेगी। यहाँ पर देखिए सारी हड्डियों को मैंने निकाल ली हूँ और इतनी बोटियाँ हमारी निकली है। तो जो जितनी भी बोटियाँ हो आप उससे बना सकते हो। तो यहाँ पर हमारी एक प्लेट चटनी बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए गैस की तरफ इसकी चटनी बना लेते हैं हम। अब देखिए चटनी बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में ना तीन चम्मच तेल को अच्छी तरह से गर्म कर ली हूँ। अब ये बोटियों के जो हमने टुकड़े कर लिए ना इसे हम फ्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये बोटियों के पीस को हम थोड़ा सा कड़क कर लेते हैं ना फ्राई करके, तो खाने में चटनी बहुत ही अच्छी लगती है, क्रिस्पी करारी सी। अभी मैंने ज़्यादा ही तेल डाली हूँ क्योंकि बोटियाँ फ्राई हो जाएगी ना, तले जाएगी, तो मैं उसे एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसी के बचे हुए तेल में हम चटनी बनाएंगे। ये देखिए बोटियों पर अच्छा सा क्रिस्पी कलर आ रहा है, मतलब बोटियाँ हमारी अच्छे से फ्राई हो रही है। इसे हम और ज़्यादा क्रिस्पी करेंगे। थोड़ा तेल चटनी में ज़्यादा ही डालते हैं ना तभी ये बोटियाँ अच्छे से क्रिस्पी होती है। ये बोटियों को ना ज़्यादा फ्राई करने में टाइम भी नहीं लगता है, सिर्फ दो से तीन मिनट में ही अच्छे से क्रिस्पी करारी हो जाती है।
तो आपके घर में कोई कड़क कड़क चटनी खाना पसंद करता हो ना, मतलब क्रिस्पी करारा एकदम कड़क कड़क, तो उनके लिए बेस्ट रेसिपी है। ये देखिए बोटियाँ हमारी अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गई है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मेरी सास को तो इस तरह से जब गोश्त बचता है ना सालन में, तो वो इसी तरह से मुझे चटनी बनाने को बोलते हैं, तो उन्हें बहुत अच्छी लगती है। तो आवाज़ से ही आपको पता चल गया होगा कि ये चटनी हमारी कितनी क्रिस्पी करारी बनेगी, क्योंकि देखिए कलर देख के ही पता चल रहा है बोटियाँ कितनी क्रिस्पी करारी हमारी फ्राई हो चुकी है। अब इसकी चटनी बना लेते हैं, तो उसी बचे हुए तेल में हम चटनी को बना लेते हैं। यहाँ पर मैंने देखिए दो मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरह से बारीक बारीक काट ली हूँ, ये डाल देते हैं। आप लोग प्याज की क्वांटिटी ज़्यादा भी रख सकते हो, उससे चटनी भी बढ़ जाएगी और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है प्याज की वजह से। अगर सफ़र के लिए आप बना रहे हो, कहीं घूमने फिरने जाना है और बना रहे हो ना Gosht ki chutney, और प्याज डालकर आप बनाओगे ना चटनी को, तो दो से तीन दिन के अंदर आपको ख़त्म कर देनी होगी। प्याज को हम हल्का सा सुनहरी होने तक फ्राई करेंगे। यहाँ पर प्याज पे हल्का सा कलर आ गया है, इस टाइम पर हम लोग हरी मिर्ची डालेंगे। तो यहाँ पर पाँच से छः हरी मिर्च को मैंने बारीक काट कर ली हूँ। अब चटनी है तो इसमें मिर्चियाँ थोड़ी ज़्यादा ही जाएगी, आगे भी मैं लाल मिर्ची डालने वाली हूँ। तो देखिए आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें मिर्ची डाल सकते हो। थोड़ा सा मिर्ची और प्याज को भी साथ में हम फ्राई कर लेते हैं। थोड़ी तीखी तीखी स्पाइसी चटनी होती है ना, तो खाने में अच्छी लगती है। यहाँ पर देखिए प्याज हरी मिर्ची फ्राई हो गई है। अब इसमें डालेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट आधा चम्मच, थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं। अदरक लहसुन को भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। ये देखिए अदरक लहसुन भी यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें हम तला हुआ गोश्त डालेंगे जो हमने तल के रखे हैं पहले से बोटियों को। टेस्ट के हिसाब से हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, इसे भी मिला देते हैं। और अब थोड़ी सी मैं लाल मिर्च पाउडर डालूंगी इसमें। हरी मिर्ची भी डाली हूँ मैंने और लाल मिर्च भी डाल रही हूँ, तो आप लोग अपने हिसाब से तीखा कितना खाते वैसे डाल सकते हो। इसे भी मिला देते। तो देखिए बहुत ही सिंपल कम मसालों से ये चटनी बनकर तैयार होती है और बहुत जल्दी बन जाती है। ये देखिए बस ये चटनी हमारी रेडी हो चुकी है। बोटियों को तो हमने पहले ही क्रिस्पी करारा फ्राई कर लिया था, तो इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देते ऊपर से।
ये देखिए माशाल्लाह झटपट बनने वाली ये Gosht ki chutney हमारी तैयार है। ये खानदेशी स्टाइल मैंने ये गोश्त की चटनी बनाई हूँ। तो आप लोग भी जाइए अपने घर पर, गोश्त का सालन बचा हो, पुलाव बिरयानी में से गोश्त की बोटियाँ बची हो, या फिर आप डायरेक्ट भी गोश्त को उबाल कर इसकी चटनी बना सकते हो। बहुत टेस्टी, बहुत ज़बरदस्त और बहुत ही मज़ेदार ये चटनी बनकर तैयार होती है। मैंने गैस बंद कर दी हूँ और अब गर्मा गर्म या फिर ठंडी भी ये चटनी को आप खा सकते हो। हमारे घर पे तो ये चटनी बनती है ना, तो जो सालन वगैरह बनता है उसे हटाकर सब लोग यही चटनी पर टूट पड़ते हैं, क्योंकि ये चटनी देखिए बहुत ही टेस्टी बनती है। देखिए दिखा रही हूँ मैं आपको कितनी ज़बरदस्त दिख रही है। तो देखिए सिर्फ सालन की मेरे पास सात से आठ ही बोटियाँ बची थी, उससे हमारी बोटी की चटनी यानी गोश्त की चटनी कितनी ज़्यादा बन चुकी है। देख सकते हो आप, आप अपने हिसाब से इसे बनाइए, अपने घर वालों को खिलाइए, ये बहुत ही खाने में मज़े की लगती है। तो चलिए हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम गोश्त की चटनी को गेहूं की रोटी के साथ डिश आउट कर लेते हैं। तो देखिए हम लोग कहीं गांव वगैरह पहले या अभी भी जाते हैं ना, तो इस तरह से रोटी के ऊपर ये चटनी को साथ में बांध कर लेकर जाते हैं। तो जो चटनी का तेल होता है ना, वो रोटी पर आ जाता है और रोटी भी हमारी अच्छे से मुलायम हो जाती है। और सफ़र पर जाते हैं ना, तो इस तरह से खाने में बहुत अच्छी लगती है चटनी। तो आप लोग घर पर भी बना सकते हो, कहीं घूमने फिरने जा रहे हैं तो भी बना सकते हो। तो एक बार ये गोश्त की चटनी को मेरे तरीके से ज़रूर बनाना। पूरे यूट्यूब पर आपको कहीं भी ये गोश्त की चटनी की रेसिपी नहीं मिलेगी। हम लोग ये पहले से ही चटनी घर पर बनाते ही रहते हैं। ये एक ट्रेडिशनल रेसिपी है, मतलब कि ये खानदेश में ज़्यादा करके बनाई जाती है चटनी। महाराष्ट्र में देखिए इस तरह से ही ये चटनियाँ बनाते हैं। मेरे चैनल पर देखिए बोमिल का ठेचा, बोमिल की चटनी, अलग-अलग तरह की चटनियों की रेसिपी मैंने शेयर की हूँ। अगर आपको चटनियों की रेसिपी पसंद है ना, तो आप लोग मेरे चैनल में देख सकते हो। अगली बार आपने भी कोई सालन तरकारी पुलाव वगैरह बनाए हो और बोटियाँ बच जाए ना, तो आप लोग भी चटनियाँ बनाना, इसकी बहुत टेस्टी बनती है।
तो आप इसे गेहूं की रोटी, जवारी की रोटी, बाजरी की रोटी, दाल चावल के साथ भी खा सकते हो।
जो लोग क्रिस्पी करारा खाने के शौकीन हैं ना, उनको ये चटनी बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि गोश्त को हमने बोटी को अच्छे से क्रिस्पी करारा फ्राई कर लिया था पहले ही। एक बार ये चटनी को बनाकर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आप हर बार इसी चटनी को बनाकर खाना पसंद करोगे। तो आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।